हलो दोस्तों, वेलकम, आप देख रहे हैं लखेपूर टीवी और मैं हूँ लखेपूरी, आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा फैटी लीवर क्या होता है, फैटी लीवर होने के कारण, लक्षन और इसके लिए इस्तिमाल की जाने वाली अईरवेदिक दवाओं के बा यह आज कल की बहुत ही कॉमन बीमारी हो गई है, तो सबसे पहले जानते हैं कि फैटी लीवर क्या होता है, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लीवर जो है, लीवर जो है कि बाडी का सबसे बड़ा आरगन है और बहुत महत्पूर्ण अंग है, स्वास्त जीवन जीने के लिए इ कुछी काउं में एक्स्ट्रा फैट हो जाता है तो इसे फैटी लिवर कहा जाता है नॉर्मल लिवल में भी थोड़ी फैट की मात्रा होती है अगर यही फैट लिवर की वेजन का दस परसेंट या ज्यादा हो जाता है तो इसे फैटी लिवर माना जाता है फैटी लिवर का कार आज की fast और modern life style इस तरह की problem का कारण होती है, आईरवेद के अनुसार किसी बीमारी का मुख्य कारण अहार विहार होता है, मतलब आप कैसा खाना खाते हैं, आपकी daily routine कैसी है, आप किस तरह के environment में रहते हैं वगरा, highly spicy food ज्यादा खाना, fast food, soft drink, अधिक non-wage खाना और शराब पीना जैसी चीज़ें इसका main कारण होता है, इन सब के अलावा, vitamins की कमी, अंग्रेजी दवाओं और antibiotic का अधिक इस्तेमाल, infection, malaria, typhi, और hepatitis जैसी बीमारी होना भी इसके कारण होते हैं, fatty liver के लक्षन, शुरू में तो जब तक किसी तरह की problem नहीं होती, इसका पता नहीं चलता है, लेकिन जब liver बढ़ जाता है, और पेट में सुजन होती है, तो जाच के बाद इसका पता चलता है, fatty liver से cholesterol भी बढ़ जाता है, और अक्षर heart की problem आने पर जाच में fatty liver का पता चलता है, सीना भारी लगना, liver में दर्द होना, पाचन शक्ति कमजोर होना, भूक की कमी, गैस, लेजीनेस जैसे लच्छन fatty liver के होते हैं, fatty liver की अर्वेदिक चिक्चा, fatty liver के अर्वेदिक दवा लेने से पहले जरूरी है, कि खाने पीने में परहेज करें, तभी आप इससे जल छुटकार अपा सकते हैं, तो आप सोच रहे होंगे कि परहेज क्या करना, तेल मसाला वाले खाने, तली हुई चीजें, पास्ट फूर्ड, सॉफ्ट ड्रिंक, अल्कोहल और नॉन्वेज बिलकुल अवाइड करें, खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, आईरुवेद में फैटी लिवर को ठीक करने की कई सारी दवाए हैं, बहुत ही पॉपुलर और हर जगह मिलने वाली दवा का नाम है, ली 52, जिसका इस्तिमाल कोई भी कर सकता है, और फैदा उठा सकता है, यह बहु आईरुवेदिक मेडिसीन की बात करें, तो सबसे उपर नाम आता है आरोग वर्दनी वर्टीकर, यह एक रसाइन आउशधी है, जो नासी फैटी लिवर को नर्मल कर देती है, बलकि पूरे बाडी के लिए सरदार दवा है, कुमारियासव, रहितका रिष्ट, उनरनावा र जाती है, जिसे रोग औरोगी की कंडिशन के हिसाब से सही डोज में अयरुवेदिक डाक्टर की सला से ही लेना चाहिए, अयरुवेदिक दवाई ही लिवर और इसकी बीमारियें जैसे पिलिया, कामला, सिरोसिस, हेटाइटी जैसे रोगों के लिए बेश्ट दवा होती है, तो दोस्तों, यह थी आज की जानकारी, फैटी लिवर के कारण, लक्षम और ट्रीटमेंट के बारे में, लखहैपूर टीवी असली आयुरेद, इस वीडियो को प्लीज लाइक और शेयर कीजिए, कोई सेवाल हो तो कमेंट कीजिए, आज की जानकारी को डिस्क्रिप्शन म करा सकते हैं, अगर आपने अब तक हमारा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल बटन को ज़रूर दबाईए, ताकि नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आज के लिए इतना ही, जाए हिंद, जाए अईर्वेद!